सफल बने समर्थ बने पावन बने जिवन नीठी मुरली सुनके पाए सुख सघन आज का चिन्तन आज का चिन्तन ओम शांती गट मॉर्णि ग्यान का सागर शिभावा आदी मध्यान्त को समझाने वाले बड़े प्यार से प्यार का सागर आज हम बच्चों को कह रहे हैं बेहद डामा के आदी मध्यान्त को समझना है जो पाश्ट हुआ है वही फिर प्रेजेंट होना है अब इस संगा में उग प्रेजेंट है फिर सत्युगाना है बाबा पूछ रहे हम बच्चु को श्रीमत पर अपने आपको परफेक्ट बनाने की विदी कौन सी है बाबा कह रहे हैं अपने आपको परफेक्ट बनाने के लिए बिचार सागर मंतन करो अपने आप से बात करो बाबा आप कितने मीठे हो हम भी आप जैसा मीठा बनेंगे हम भी आपके समान माश्टर ग्यान सागर बन सब को ग्यान देंगे किसी को भी नारज नहीं करेंगे शांती हमारा स्वधरम है हम सदा शांत रहेंगे अशरीर बनने का अभ्यास करेंगे ऐसी ऐसी स्वयम से बाते करें स्वयम को परफेक्ट बनाना है अब उन्हें बहुत प्यारा सा गीत याद के है माता ओ माता तू सब के भागय विधाता माता ओ माता तू जीवन की दाता बावगते स्री भगवान वाज कहने से मनिशु कुछ नहीं समझ सकेंगे नाम जरूर लेना पड़े शिव भगवान वाज गीता सुनाने वाले जो भी हैं वो कहते हैं कृष्ण भगवान वाज वो पाष्ट में हो गये हैं समझते हैं श्री कृष्ण आया था और गीता सुनाई थी वो राज्यक सिखाया था अब जो पाष्ट हो गया वो फिर प्रेजन जरूर होना है जो जो प्रेजन है वो फिर पाष्ट होना है जो पाष्ट हो जाएगा उसको कहेंगे बीत गई तो अब शिवावा आया है जरूर होकर गया है शिव भगवा नुबाच जो उच ते उच हैं वो सब कबाब है जिसको सर्विशक्तिवान कहा जाता है वो बेट समझाते हैं तुम उनके बच्चे शिवशक्तिया हो शिवशक्ति के महिमागीत में सुनना शिवशक्ति जगतंबा होकर गई है जिसका यह यादकार है होकर गए हैं फिर आने हैं जरूर जैसे सत्यों को पाष्ट वा अवकलिव है फिर सत्यों आने वाला है अभी है पुरानी दुनिया और नई दुनिया का संगब जरूर नई दुनिया होकर गई है अब पुरानी दुनिया है फिर नई दुनिया आएगी जो सत्यों को पाष्ट हुआ फिर फविश्य में आना है यह समझ की बात है ग्यान है ही समझ वो है भक्ति यह है ग्यान सुष्टि का चक्र कैसे फिरता है वो समझना है तो बाव वड़े प्यार से हम बच्चों को समझा रहे हैं कि श्रिष्ट की चक्र कैसे फिरता है बावा केते हैं जो कुछ करते हैं सो परमपिता परमात्मा करते हैं ये बड़ी समझने की बात है मनुश्य के हाथ में कुछ नहीं है मनिश्य को सुक्षान्ती देना ये बाप का काम है हमेशा महिमा एक बाप की करनी है कोई की महिमा है नहीं लक्षिनान की भी महिमा नहीं है परंतो राज्य करके गए हैं तो समस्ते ये स्वर के मालिक थे वंडर तो देखो वो जड़ चित्र और यहां चेतन वेटे हैं श्रिभगवा नुबाच तुम राजाओं का राजा पुज्य बनते हो फिर पुजारी बनेंगे पुज्य लक्ष्मिनान ही फिर आपही पुजारी बनेंगे तो जो पास्ट हो गए हैं उनका फिर मन्दिर बना कर पुजन करते हैं यह सिद्ध कर बताना है एजने कि इश्वर आपही पुज्य आपही पुजारी बनता है नई मनिश्य यह भी नहीं जानते कि मैं परमपिता परमात्मा कहा निवास करता हूं मेरे जो बच्चे सालिग्राम है वो भी यह नहीं जानते हम कहां के रहने वाले हैं आत्मा और परमात्मा का घर एक ही है सुईट हम सिर्फ सुईट फादर हम नहीं कहेंगे अभी तुम जानते हो निर्वान धाम हमारा भी घर है हमारा फादर भी है और हम भी है सिर्फ घर को याद करेंगे तो ब्रह्मा के साथ हो गया योग उनसे विकर्म बिनाश ही हो नहीं सकता भल ब्रह्म ही होगी तक तो योगी है परन्त उनके विकर्म बिनाश नहीं हो सकते हाँ, भावना से करके अलपकाल के लिए सुख मिलता है जितने याद करेंगे उतना शांती मिलेगी तो बाप कहते ही उनका योग रंग है तुमको याद करना है एक बाप को और बाप कहते ही मुझे याद करने से तुम्हारे भी कर्म बिनाशोंगे श्री किष्णा इसे कहे नहीं सकते है वो तो बेकुंट खम्मालिक है वो थोड़ी कहएगा श्री रिवन शिवावा को याद करो तो मुझे याद करो नहीं भागते मुझे याद करो सारा मदार गीता को परफेक्ट कराने पर है गीता खंडन होने के कारण भगवन की हस्ती गुम हो गई है तो बागते तुम्हारी बृद्धी होती जाएगी दिन प्रते दिन मनेशो समस्त जाएंगे अवस्था वड़ी अच्छी चाहिए जैसे ड्रामा के एक्टर्स को मालुम होता है कि हम घर से स्टेज पर पाट बजाने आए है वैसे हम आत्माए यह शरी रुपी चोला लेकर पाट बजाती है फिर वाफस जाना आए शरी छोड़ना पड़ता है तुम्हें तो खुशी होनी चाहिए डरना नहीं चाहिए तुम बहुत कमाई कर रहे हो शरी छोड़ने वाले खुद भी समझ सकते हैं हमने कितनी कमाई की है तुम समझते हो जो शरी छोड़कर गए है उन में से किसका मरतबा बढ़ा कही फाला ने बहुत सर्विस करते थे जाके दूसरा लिया एड़बांस हो गए उनका उतना ही पाड़ था फिर भी कुछ ना कुछ ज़ह ग्यान लेने के लिए आजाएं हो सकता है बारीश तो बन गए न किसके साथ हिसाब किताब चुक करना होगा वो खलास करने गए आत्मा तो ज़ह हो ग्यान के संसकार हैं न संसकार आत्मा में ही रहती है वो गुम नहीं हो सकते कहां अच्छी जगा सर्विस करते होंगे नौलेज के समस्कार लेके तो कुछ ना कुछ जाकर सर्विस करेंगे ऐसे तो नहीं सब जाते रहेंगे नहीं हाँ इतना जरूर है योग में रहने से आयू बढ़ती है मेनर्स भी बड़े अच्छे चाहिए यह भी बच्चे जानते हैं कल पहले जिनका सेप्लिंग लगा है वही आएंगे और धारणा करेंगे नहीं तो जैसे बाइर मुआप्टिक मुझा हुआ मतलब आया और गया यहाँ तो तुम जानते हो हमको नौलेज़ फुल फदर ने जो नलज़ दी है वो कोई में भी नहीं है हम गुप्तुबेश में हैं फिर हम भाविश्य में स्वर के मालिक बनेंगे कर्म तो सब कर रहे हैं परंतो मनुष्य के कर्म सब भी कर्म होते हैं क्योंकि रावन की मत पर करते हैं हम श्रीमत पर कर्म करते हैं श्रीमत देने वाला है बाबा बाबा ने समझाया है तुम हो सल्विशन आर्मी सल्विशन आर्मी उनको कहा जाता है जो किसके डूबे हुए बेडे को मतलब नाव को पार लगाते हैं दुखी को सुखी बनाते हैं अभी तुम स्रीमत पर सबका बेड़ा पार कर रहे हो तो आज प्यारे भावा हम बच्चों को धारणों में केते ही स्रीमत पर हर करम स्रिष्ट करना है सबके डुबे हुए बेड़े को स्रीमत पर पार लगाना है बेड़े मना नाव जीवन दुख्यों को सुख देना है अंदर स्वदर्शन चक्र फिराते रुद्र माला में नजदिक आने के लिए याद में रहना है ग्यान का मंधन करना है अपनी आफ से बाते जरूर करनी है आज वावा हम बच्चों को भरदान दे रहे है ब्रामन जीवन में सदा आनन्द वा मनरंजन का अनुभव करने वाले खुशन शीव भाव खुशन शीव बच्चे सदा खुशी के जुले में जुलते ब्रामन जीवन में आनंद बा मनुरुजन का अनुभव करते हैं यह खोशी का जूला सदा एक रस्तव होगा जब याद और सेवा की दोनों रस्षियां ताइट हो एक विरसी धिली होगी तो जूला हिलेगा और जूलने वाला गिरेगा इसलिए दोनों रसियां मजबुत हो तो मनर्जन का अनुभव करते रहेंगे सर्वी शक्तिमान के साथ हो और खुशियों का जुला हो तो इस जैसी खुश नसीबी और क्या होगी तो आज बाबा हम बच्चों को स्लोगान दे रहे हैं सब के प्रती दयाभाप और कृपा द्रिष्टी रखने वाले ही महानात्मा है आज के मुर्ली का नुसर हम सोमान लेंगे कि मैं संसार में स्रिष्टी में ब्रह्मान में सब से खुशन शिवात्मा हो मुर्ली को और गहरी रिति से चिंतन करते हैं निरंतर अभ्यक्त फरिष्टा बनने के लिए संसार को शुक्षान्ति आनन पवित ताई किरने देनी हैं सोमान में रहना है चिंतन करना है और सब को सुकु देना है मुस्कुराते रहिए आगे वड़ते रहिए पुरुशार्थ करते रहिए खुश रहें स्वस्त रहें मस्त रहें ओम शांती ओम शांती ओम शांती